सर आइजैक न्यूटन ने किसी भी द्रव की विभिन्न परतों के बीच में आपेक्षिक गति के कारण उत्पन्न होने वाले श्यान बल का सूत्र दिया था और उसके बाद अंग्रेज वैज्ञानिक जॉर्ज जी स्टोक ने किसी भी द्रव में गति करते हुए वस्तु के कारण उत्पन्न श्यान बल का सूत्र दिया और इसे हम स्टोक्स के नियम के नाम से जानते हैं। विभिन्न प्रयोगों के आधार पर उन्होंने इस नियम का प्रतिपादन किया। जब किसी द्रव में कोई भी वस्तु गति करती है तो उस वस्तु के साथ संपर्क में आए परतों में वेग प्रारंभ हो जाता है, क्योंकि वो भी डिस्टर्ब हो जाते हैं। वस्तु के संपर्क में आए हुए परतों का वेग भी अधिक होता है और जैसे-जैसे हम वस्तु से दूर जाते हैं तो इन परतों के बीच का वेग भी घटने लगता है और जो परतें वस्तु से बहुत दूर होती हैं उनका वेग लगभग शून्य हो जाता है। अब बच्चों इस चीज़ को महसूस भी किए होंगे, यदि आप किसी बाल्टी में एक छोटा सा कंकड़ डाल देते हैं तो उसके पास में ही जितने भी पानी होता है वो डिस्टर्ब हो जाता है, क्योंकि उस, अ, पत्थर से जो संपर्क में आती है परतें इस पानी की वही डिस्टर्ब होती है। लेकिन यदि हम बहुत दूर एरिया की बात करें तो वो पानी वैसे ही रहता है, शांत ही रहता है। तो जो परतें इस वस्तु के संपर्क में आती है उनका वेग अधिक हो जाता है और दूर की परतों की बात करें तो उनका वेग लगभग शून्य ही रहता है। तो इस प्रकार अलग-अलग प्रयोग करके स्टोक्स ने जो नियम दिया था उसके आधार पर हम देखें कि अब ये परतों के वेग अलग-अलग हो रहे हैं, इन परतों में सापेक्षिक गति प्रारंभ हो चुकी है और इसी के कारण इन परतों में अब श्यान बल कार्य करना प्रारंभ करेगा। तो ये जो श्यान बल है इसका मान निर्भर करता है उस वस्तु की त्रिज्या पर, साथ ही निर्भर करता है वस्तु के वेग पर और साथ ही निर्भर करता है इस द्रव की श्यानता गुणांक पर। तो इस प्रकार हम देखें कि श्यान बल तीन कारकों पर निर्भर करता है और तीनों को यदि हम कंबाइन करके लिखें तो F is directly proportional to eta R V लिखेंगे, जहाँ ईटा उस द्रव का श्यानता गुणांक होता है। और यदि हम समानुपाती का चिन्ह हटाते हैं तो एक नियतांक लगाते हैं, यहाँ पर नियतांक हम k लिख रहे हैं और यदि हम किसी सूक्ष्म गोलाकार वस्तु की बात करें तो यह नियतांक 6 पाई के बराबर होता है। तो स्टोक्स के नियम के अनुसार हम लिख सकते हैं F is equal to six pi eta R V।
बच्चों, इस कंडीशन में हमने स्पेशली एक गोलाकार वस्तु ली थी और एक सूक्ष्म वस्तु ली थी, पर स्टोक्स का नियम अन्य वस्तुओं पर भी कार्य करता है जो गोलाकार ना हो लेकिन वो तरल की तुलना में बहुत छोटी हो, तो उस कंडीशन में भी हम वस्तु को गोलाकार मान ही लेते हैं, क्योंकि अगर कोई वस्तु किसी भी आकार की हो, यदि वो बहुत दूर में हो तो वो हमको एक बिंदु आकार की नजर आती है या गोलाकार ही नजर आती है। सेम वैसे ही यहाँ पर भी अगर हम कोई भी आकृति की वस्तु लेते हैं लेकिन जिस तरल में वो गिर रहा है उस तरल का विमा बहुत अधिक होगा, वो बहुत दूरी तक फैला होगा, तो उसके कंपैरिजन में हम वस्तु को गोलाकार मानकर इस स्टोक्स के नियम को लागू कर सकते हैं। वैसे बच्चों, स्टोक्स के नियम को अप्लाई करने की कुछ शर्तें हैं। पहला है कि ये तरल समांगी होना चाहिए। समांगी मतलब एक जैसा होना चाहिए, ये होमोजीनियस होना चाहिए। दूसरा, वस्तु गोलाकार और सूक्ष्म है, ये इस कंडीशन में हमने लिया था, लेकिन मैंने आपको पहले ही बताया कि हम, अ, स्टोक्स के नियम को अन्य स्थिति में भी लागू कर सकते हैं। नेक्स्ट है, वस्तु दृढ़ होनी चाहिए, मतलब वो जब लिक्विड में गिरे तो उसके आकार में परिवर्तन ना हो। तभी तो हम यहाँ पर एक ही त्रिज्या ले रहे हैं आर, यदि उसके आकार में परिवर्तन हो जाएगा तो वस्तु की विमा पर परिवर्तन हो जाएगा और स्टोक्स का नियम उस कंडीशन में लागू नहीं होगा। और साथ ही जो वस्तु हमने ली है वो चिकनी होनी चाहिए, ताकि वो जब किसी भी द्रव में गिरे ये चलना प्रारंभ करे तो वो केवल उससे संपर्क में आने वाली परतों को डिस्टर्ब करे। यदि वो चिकनी नहीं हुई तो वहाँ पर वेग अलग-अलग हो सकता है एक ही परत में, इसलिए हम वहाँ पर एक चिकने वस्तु का कल्पना करते हैं। साथ ही स्टोक्स के अनुसार वस्तु के गिरने का वेग इस तरल के क्रांतिक वेग के मान से कम होना चाहिए। अब ये क्रांतिक वेग क्या होता है इसकी चर्चा आप आगे टॉपिक में करेंगे। फिलहाल बस आप इतना याद रखिए कि जो वस्तु जिस वेग से गिर रही है उसका वेग तरल के क्रांतिक वेग से कम होना चाहिए और साथ ही इस तरल का फैलाव अनंत होना चाहिए। अगर अनंत होगा तभी तो हम उसमें गिरने वाली वस्तु को सूक्ष्म मान सकते हैं और हम उसको गोलाकार मान सकते हैं। तो इस प्रकार हमने स्टोक्स के नियम की कुछ शर्तें देखी। बच्चों, स्टोक्स के नियम का डेरिवेशन विमीय सूत्र के आधार पर आपके एग्जाम में भी पूछा जाता है। तो यहाँ पर जो स्टोक्स ने सूत्र दिया है F equal to six pi eta R V, उसको हमको विमीय सूत्र के आधार पर इस्टेब्लिश करना है। तो आइए देखते हैं बच्चों इसको हम किस प्रकार विमीय सूत्र के आधार पर इस्टेब्लिश करते हैं। श्यानता गुणांक निर्भर करता है वस्तु की त्रिज्या पर, वस्तु के वेग पर और तरल के श्यानता गुणांक पर। तो इनके, इन सबके बीच में सूत्र स्थापित कीजिए या संबंध स्थापित कीजिए। इस प्रकार का यदि प्रश्न को आता है आपको तो हम इस तरीके से शुरुआत करते हैं। पहला तो बोल रहा है कि किस किस कारकों पे निर्भर कर रहा है, उसके आधार पर हम लिखेंगे। तो हम लिखेंगे F समानुपाती है ईटा, ईटा तरल का श्यानता गुणांक है, पावर A, F समानुपाती है आर यानी वस्तु की त्रिज्या और पावर में लिखेंगे बी। F समानुपाती है वेग यानी वी और पावर में लिखेंगे सी। बच्चों ए बी सी ये नंबर्स होते हैं जो आप डिराइव करोगे, अभी आगे हम डेरिवेशन देखेंगे तो आपको एक कांस्टेंट्स मिलेंगे, उसको हमको पावर के रूप में यहाँ पर लिखना होगा और उसके आधार पर हम सूत्र को स्थापित करते हैं। तो यहाँ पर ए बी सी हम लिखे हैं तो ऐसा नहीं है कि ईटा के ऊपर ही ए लिखना है, आर के ऊपर बी लिखना है, ये तो एक नंबर्स हैं जो लास्ट में आपको वैल्यू देंगे। तो चाहे आप ए बी सी किसी के पावर के रूप में भी लिख लें, लास्ट में आपको फॉर्मूला वही मिलने वाला है। ठीक है, तो इसको अब हम आगे डिराइव करते हैं। हमको विमीय सूत्र के आधार पर डिराइव करना है, तो पहले हम समानुपाती के चिन्ह के आधार पर एक संबंध बना लेते हैं। तो हम लिखेंगे F समानुपाती है eta power A, R power B और V power C के। समानुपाती का चिन्ह हटाएंगे, एक नियतांक लिखेंगे, K लिखेंगे, तो K यहाँ पे समानुपातिक नियतांक है। यहाँ K का कोई विमीय सूत्र नहीं लिखने वाले हम लोग, केवल वो एक अनुपातिक नियतांक है। अब हम ये जितनी भी राशियां देख रहे हैं इन सब का विमीय सूत्र लिखेंगे। तो हम यहाँ पर फोर्स का विमीय सूत्र लिखेंगे, ये याद होना चाहिए आपको, ये क्वेश्चन में नहीं दिया जाता। F equal to M L T minus two होगा। और ईटा का विमीय सूत्र ये अभी मैंने आपको बताया, ये है M L minus one T minus one. अब आर यानी कि त्रिज्या, त्रिज्या मतलब लंबाई होगी, तो इसका विमीय सूत्र होगा एल, और वेग का विमीय सूत्र होता है एल टी माइनस वन। इन सबको इस फॉर्मूले के आधार पर रख देते हैं। तो इस प्रकार हम लिखेंगे M L T minus two equal to M L minus one T minus one power A, क्योंकि ईटा के पावर में ए है, आर के पावर में बी है, तो आर का विमीय सूत्र लिखेंगे एल पावर में बी, और वैसे ही वेग का विमीय सूत्र L T minus one power में सी। अब ये पावर को अंदर गुणा कर देंगे तो राइट हैंड साइड में हम देखते हैं तो होगा M power A L minus A T minus A. वैसे ही यहाँ देखेंगे एल पावर में बी आ जाएगा, यहाँ L power C T power में माइनस सी। अब राइट हैंड साइड में हम देखें तो जितने भी समान राशियां हैं उनके पावर्स को हम ऐड करते जाएंगे, क्योंकि हम जानते हैं कि बेस सेम होते हैं तो पावर्स ऐड होते जाते हैं। यहाँ पर m के साथ और कोई भी राशि नहीं है तो m पावर a होगा। L में हम देख रहे हैं तीन जगह पर इस्तेमाल हुआ है, एक में पावर माइनस ए है, एक में b है और एक में c। तो हम लिखेंगे L power minus A plus B plus C। और t के पावर में हम देखें तो एक साइड माइनस ए है और दूसरे में माइनस सी, तो हम लिखेंगे t power minus A minus C। अब समांगता के सिद्धांत से, मतलब दोनों पक्षों को बराबर करेंगे, क्योंकि इक्वल टू का साइन लगा है, बेस सेम होंगे तो उनके पावर्स भी सेम होंगे, तो दोनों पक्षों में समान राशियों के पावर को भी हम इक्वल करेंगे। तो यहाँ हो जाएगा m के पावर को पहले देखते हैं, लेफ्ट हैंड साइड में m के पावर में वन है तो हम यहाँ वन लिखेंगे और राइट हैंड साइड में a है तो a बराबर वन हो गया। अब लेफ्ट हैंड साइड में L का पावर वन है, राइट हैंड साइड में minus A plus B plus C है, तो इसको हम लोग वन के बराबर कर देते हैं। अब t का पावर देखते हैं तो ये होगा माइनस ए माइनस सी बराबर माइनस टू। अब इन समीकरणों को हल करके हम a, b और c का मान निकाल लेते हैं। A का मान तो हमारे पास ऑलरेडी अवेलेबल है, a बराबर वन। अब इस समीकरण से हम देखें तो यहाँ से हम c का मान निकाल सकते हैं, तो c का मान एक निकल जाएगा। और ये दूसरे समीकरण से हम देखें तो यहाँ से हम b का मान निकाल सकते हैं, तो b का मान भी वन हो जाएगा। इस प्रकार a, b और c तीनों मान हमको एक ही प्राप्त हो रहे हैं। तो हम फॉर्मूले में लिखेंगे F बराबर K eta power one R power one V power one. और गोलाकार छोटी वस्तु के लिए समानुपातिक नियतांक के बराबर सिक्स पाई होता है, तो हम लिखेंगे F equal to six pi eta R V, और ये स्टोक्स का नियम है। आपने स्काई डाइविंग देखा है? कैसा लगता है आपको? मुझे तो बहुत डर लगता है। सोचिए यदि इतनी ऊंचाई से कूदना हो नीचे, फर्स्ट फ्लोर से यदि हम कूदते हैं तो इतनी चोट लग जाती है, लेकिन ये स्काई डाइवर इतनी ऊंचाई से नीचे कूदते हैं, डर तो लगता होगा पर उन्हें चोट नहीं लगती। कारण क्या है? आइए एक वीडियो देखते हैं। इसमें स्काई डाइवर्स एक प्लेन के ऊपर से हजारों फीट की ऊंचाई से नीचे कूद रहे हैं और कूदते समय उनके वेग को नोट किया गया है। इस वेग पर हम ध्यान रखते हैं और उसके बाद हम देखेंगे कि इस वेग में क्या परिवर्तन हुआ और इस पर हम चर्चा करेंगे। वैसे बच्चों, किसी भी वस्तु को यदि ऊपर से स्वतंत्रता पूर्वक छोड़ा जाए तो हम जानते हैं कि वो गुरुत्व के अधीन नीचे की ओर गिरती है। वहां पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी काम करता है और इसीलिए उस वस्तु का वेग स्टार्टिंग में शून्य रहता है और ग्रेविटी के कारण निरंतर बढ़ता है। पृथ्वी की ग्रेविटी कितनी होती है? 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। ये एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का मान है। इसका मतलब वेग निरंतर प्रति सेकंड बढ़ते रहना चाहिए।
यहाँ हम देखते हैं कि स्काई डाइवर जब हजारों फीट की ऊंचाई से नीचे कूदेगा तो उसका वेग तो लगातार बढ़ते रहना चाहिए, और इतना वेग यदि उसका बढ़ जाए हजारों फीट की दूरी से या ऊंचाई से, तो सोचिए उसका वेग कितना बढ़ जाएगा। और वो जब इतने वेग से नीचे गिरेगा तो साधारण सी बात है उसको बहुत ज़्यादा चोट लगेगी। पर ऐसा नहीं होता है, वो आसानी से कूद लेते हैं और उसके वेग में क्या परिवर्तन होता है पहले हम इस वीडियो के ज़रिए देखते हैं। यह स्काई डाइवर जब प्लेन में था, उसने ऊपर से कूदना प्रारंभ किया तो शुरू में तो उसका वेग बढ़ा, देखिए वेग बढ़ते जा रहा है, पर ये क्या उसका वेग अब 55 मीटर प्रति सेकंड कांस्टेंट हो गया? ये कांस्टेंट वेग से नीचे क्यों आ रहा है? वेग कांस्टेंट हुआ है, ये तैरते दिख रहा है और आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये रुक गया है, रुका नहीं है। यहाँ वेग नोट कर रहे हैं हम, वेग के अनुसार हम बता रहे हैं कि ये कांस्टेंट वेग से नीचे गिर रहा है 55 मीटर प्रति सेकंड की वेग से। और उसके बाद इसने अब अपना पैराशूट खोल लिया और पैराशूट खोलते ही इसके वेग में कमी आने लगी और अब ये फिर एक कांस्टेंट वेग से गिर रहा है और ये वेग है 5 मीटर पर सेकेंड और इस वेग से नीचे ज़मीन पर लैंड किया जा सकता है, मतलब चोट नहीं लगेगी, वो लैंड करेगा, मतलब आगे की ओर चल सकेगा। और ऐसा ही होता है। अब ये ऐसा क्यों हुआ, इसके बारे में हम चर्चा आगे करेंगे। पहले हम एक और कॉन्सेप्ट को समझ जाते हैं जिसे हम सीमांत वेग कहते हैं। और सीमांत वेग को समझने के लिए हम पहले ये देखते हैं कि जब कोई वस्तु ऊपर से नीचे की ओर गिरती है तो उस पर कौन-कौन से बल कार्य करते हैं। यहाँ पर ये जो व्यक्ति है जो, अ, पैराशूट डाइविंग कर रहा था, ऊपर से नीचे की ओर आ रहा था, इस पर कौन-कौन से बल लगेंगे। किसी भी वस्तु पर हम जानते हैं कि हमेशा गुरुत्व के कारण, पृथ्वी की ग्रेविटी के कारण एक बल कार्य करता है जिसे हम उसका भार कहते हैं, और ये हमेशा पृथ्वी के केंद्र की ओर होता है। तो सबसे पहले तो भार कार्य करेगा जो पृथ्वी के केंद्र की तरफ होता है और उसी के कारण वो नीचे की ओर आता है और उसका वेग बढ़ते जाता है। अब कोई ऐसा बल होगा जो इस भार बल का विरोध करेगा और जब ये भार बल जो नीचे की ओर कार्य कर रहा है और उसका विरोध करने वाला बल जो ऊपर की ओर कार्य कर रहा होगा, ये दोनों जब बराबर होंगे उस कंडीशन में ही ये एक नियत वेग से, कांस्टेंट वेलोसिटी से नीचे की ओर आएगा।
और इस नियत वेग को ही हम सीमांत वेग कहते हैं, यानी कि टर्मिनल वेलोसिटी। अब ये टर्मिनल वेलोसिटी कितनी होगी, आइए इसको देखते हैं। इसके लिए हम एक लिक्विड लेते हैं। इस लिक्विड का श्यानता गुणांक मान लीजिए ईटा है और इस लिक्विड का घनत्व हम सिग्मा मान रहे हैं। अब हमने एक गोलाकार वस्तु ली है जो इस लिक्विड में गिराया जाएगा। इस गोलाकार वस्तु की त्रिज्या आर है, इसका घनत्व हमने रो लिया है। अब जब इस वस्तु को इस लिक्विड में गिराया जाएगा तो देखते हैं इस पर कौन-कौन सा बल कार्य करेगा। सबसे पहले तो इसका भार जो कि नीचे की ओर होगा, भार को हम डब्ल्यू से प्रदर्शित करते हैं और ये बल है, हम जानते हैं बल बराबर होता है द्रव्यमान इंटू त्वरण, तो हम लिखेंगे द्रव्यमान इंटू त्वरण। अब इसका द्रव्यमान कितना होगा, हमारे पास एक और फॉर्मूला है, घनत्व बराबर द्रव्यमान बटे आयतन, तो द्रव्यमान बराबर होगा आयतन इंटू घनत्व, तो हम वैसे ही लिख देंगे सूत्र में। अब इस गोलाकार वस्तु का आयतन लेते हैं। गोल का आयतन होता है four by three pi R cube, हमने फॉर्मूला लिखा, इसका घनत्व है रो, और यहाँ पर जो त्वरण है वो गुरुत्व के कारण है, इसलिए हम यहाँ गुरुत्वीय त्वरण लिखेंगे, इसलिए हम इसे जी से दर्शाएंगे। अब जब ये लिक्विड के अंदर गिरेगी, हम जानते हैं कि लिक्विड में, द्रव में एक गुण होता है उसका आंतरिक। जब वस्तु अंदर की ओर गिरती है तो आर्किमिडीज ने बताया था जितना वो अपनी जगह बनाने के लिए द्रव को हटाती है उतनी ही वो हल्की हो जाती है, क्योंकि नीचे से बल कार्य करता है जो कि उस वस्तु की गति का विरोध करता है। यह बल ऊपर की ओर कार्य करता है और इसे हम उत्प्लावन बल कहते हैं, बायोन्ट फोर्स। तो यहाँ पर बायोन्ट फोर्स कार्य करेगा। बायोन्ट फोर्स को मान लीजिए हम यू से दर्शा रहे हैं, ये भी फोर्स है, तो उसका भी फॉर्मूला का द्रव्यमान इंटू त्वरण। अब द्रव्यमान का फॉर्मूला होता है आयतन इंटू घनत्व। अब इस द्रव का आयतन कितना होगा ये देखना है। तो वस्तु जब उस द्रव में डाला जाएगा तो जितना इस वस्तु का आयतन होगा, अपनी जगह बनाने के लिए ये उतने ही आयतन के द्रव को अपनी जगह से हटाएगा, इसलिए उस द्रव का आयतन भी उतना ही होगा जितना वस्तु का आयतन है। तो इसलिए हम यहाँ पे द्रव के आयतन के स्थान पर वस्तु का ही आयतन लिखेंगे, four by three pi R cube, और घनत्व इस द्रव का लिखा जाएगा क्योंकि हम बात कर रहे हैं इस द्रव के द्रव्यमान की, इसलिए हमने यहाँ पे सिग्मा लिखा है इंटू जी। अब जैसे ही ये वस्तु इस द्रव में नीचे की ओर आएगा, ये विभिन्न परतों को डिस्टर्ब करेगा और इसके कारण यहाँ पे इस वस्तु के लिए गति विरोधक बल उत्पन्न हो जाएगा, जिसे हम श्यान बल कहते हैं। इसकी गति का विरोध कर रहा है, यानी कि श्यान बल की दिशा भी ऊपर की ओर होगी। और स्टोक्स के नियम के अनुसार श्यान बल F बराबर होता है six pi eta R V. यहाँ पर जो हमने V लिया है बच्चों, ये सीमांत वेग है, क्योंकि शुरुआत में तो वस्तु गुरुत्वीय त्वरण से नीचे की ओर आएगा, लेकिन इतने सारे बल कार्य करने के बाद ये वस्तु एक नियत वेग से नीचे की ओर आता है। तो यहाँ पर जो हमने वेग लिया है v, वो यही नियत वेग है, जिसे हम सीमांत वेग के नाम से जानते हैं, टर्मिनल वेलोसिटी, और इसी का ही हमको सूत्र ज्ञात करना है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि ये बल कैसे एक दूसरे को बैलेंस्ड कर रहे हैं। जब सीमांत वेग की कंडीशन आ जाएगी, उस समय नीचे लगने वाला बल और ऊपर लगने वाला बल दोनों एक बराबर हो जाएंगे और इसीलिए अब वेग नियत रहेगा। नीचे आने वाला बल है भार, तो भार बराबर होगा उत्प्लावन बल प्लस श्यान बल। लिखेंगे four by three pi R cube rho g बराबर four by three pi R cube sigma g plus six pi eta R V. हमको सीमांत वेग का सूत्र ज्ञात करना है, तो वेग वाले टर्म को एक साथ रखते हैं, बाकी सबको एक साइड कर देते हैं। पक्षांतर करने पर हमें मिलेगा six pi eta R V बराबर four by three pi R cube rho g minus four by three pi R cube sigma g. अब राइट हैंड साइड में हम देखें तो यहाँ पर four by three pi R cube g ये कॉमन है दोनों टर्म में, कॉमन ले लेते हैं तो हमें ब्रैकेट के अंदर मिलेगा रो माइनस सिग्मा। और यहाँ से हम वेग का फॉर्मूला निकालें तो v बराबर होगा four by three pi R cube g rho minus sigma upon six pi eta R. यहाँ से r और r कैंसिल हो जाएंगे, ऊपर दो r बचेंगे, पाई और पाई भी कैंसिल हो जाएगा। और सिंप्लीफाई करेंगे हम तो यहाँ पर हमें मिलेगा वेग equal to two by nine R square g rho minus sigma upon eta. ये सीमांत वेग का सूत्र है और इस सूत्र के आधार पर किसी भी तरल में गिरते हुए वस्तु के सीमांत वेग की गणना की जा सकती है। इसी सूत्र से हम देखें तो जो सीमांत वेग है वह निर्भर करता है आर स्क्वायर पर, यानी त्रिज्या के वर्ग पर। मतलब वस्तु बड़ी होगी तो उसका सीमांत वेग भी अधिक होगा और वस्तु छोटी होगी तो उसका सीमांत वेग भी कम होगा। बच्चों, जितना भी हम कैलकुलेशंस मैथमेटिकली करते हैं उसका कहीं ना कहीं अनुप्रयोग ज़रूर होता है और उसको दैनिक जीवन में हम एक्सपीरियंस भी करते हैं। जैसे यहाँ पर हम देखें, बड़ी वस्तु का सीमांत वेग अधिक है, छोटी वस्तु का सीमांत वेग कम है, इसको हमने एक्सपीरियंस किया है। जो बड़ी बूंदें होती हैं बारिश की वो जल्दी नीचे आ जाती हैं। यहाँ पर बूंद यानी गोलाकार वस्तु लिए हम जो किस में गिर रही है, it इस एटमॉस्फेयर में जो कि गैस का बना हुआ है और एक तरल है। अब यहाँ पर हम देखें कि ये बड़ी बूंदें नीचे आ जाती हैं, जबकि छोटी बूंदें जब गिरती हैं तो हम उनसे फुहार कहते हैं और उसका बहुत आनंद लेते हैं हम। फुहार में टहलना, घूमना हमको बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि ये बूंदें आराम से हवा में तैरती हुई नज़र आती है, क्योंकि इसका सीमांत वेग भी कम होता है। साथ ही हम देखें कि ये निर्भर कर रही है तरल की श्यानता गुणांक पर, यानी कि ईटा पर। यदि श्यानता गुणांक कम होगा तो सीमांत वेग अधिक होगा और श्यानता गुणांक अधिक होगा तो सीमांत वेग कम होगा। और इसीलिए यदि हम दो पाइप लें और एक ट्यूब में हम पानी भर दें और एक ट्यूब में हम ग्लिसरीन या शहद भर दें और उसके बाद छर्रे डालें उसमें, बॉल बेरिंग्स जिसको बोलते हैं, लोहे के बॉल्स होते हैं, तो हम देखेंगे पानी में छर्रा तुरंत नीचे आ जाता है क्योंकि उसकी श्यानता गुणांक कम है, इसलिए उसका सीमांत वेग अधिक होगा और वो तुरंत ही नीचे आ जाता है। लेकिन जब हम शहद या ग्लिसरीन में इन लोहे की बॉल्स को, छर्रों को डालते हैं तो देखते हैं कि बड़े आराम से वो इस ग्लिसरीन में दूरी तय करता हुआ नीचे की ओर आता है, क्योंकि उसकी विस्कोसिटी अधिक होती है तो सीमांत वेग कम होता है। और साथ में हम देख रहे हैं कि सीमांत वेग का मान निर्भर करता है वस्तु के घनत्व और जिस तरल में वो वस्तु गिराई जा रही है उसके घनत्व के अंतर पर। और इसके आधार पर हम देखें कि यदि वस्तु का घनत्व तरल के घनत्व से अधिक हुआ तो वस्तु का सीमांत वेग नीचे की ओर होगा, वस्तु नीचे की ओर आएगी। लेकिन उल्टा हो जाए, वस्तु का घनत्व तरल के घनत्व से कम हुआ तो वस्तु ऊपर की ओर जाएगी। अब आप सोच रहे होंगे ऐसी कौन सी वस्तु है जो ऊपर की ओर जाती है। बच्चों, आपने पानी के अंदर बुलबुला देखा है, वो कैसे गति करता है? वो ऊपर की ओर जाता है। तो बुलबुला क्या है? वो गोलाकारी है और वो वायु का बना होता है। वायु का घनत्व पानी के घनत्व की तुलना में कम होता है और इसीलिए वो एक निश्चित वेग से ऊपर की ओर जाता है, क्योंकि उसका घनत्व इस पानी के घनत्व की तुलना में कम है। तो इस प्रकार जब हम सीमांत वेग की बात करें तो आप केवल ठोस वस्तुओं की कल्पना ना करें, यहाँ पर हम वायु के बुलबुले की बात कर रहे हैं और उस पर भी सीमांत वेग एप्लीकेबल है। और यदि वस्तु का घनत्व और तरल का घनत्व समान हुआ, उस समय क्या होगा? ये वस्तु तरल में, जिस तरल में भी मौजूद है उसमें तैरती हुई नजर आएगी, यानी कि वो लटकी हुई नजर आएगी। तो इस प्रकार हमने सीमांत वेग का जो कैलकुलेशन किया, इसके आधार पर जो निष्कर्ष निकाले, इससे ही हम पैराशूट डाइवर की गति को भी समझ सकते हैं। आपने देखा बच्चों, डाइवर ऊपर से नीचे की ओर आ रहा था, भार के कारण वो नीचे आया। अब इस पर एयर का, क्योंकि चारों तरफ एटमॉस्फेयर में एयर है, गैस है, और इस गैस के कारण ही इस पर एयर रेजिस्टेंस काम किया, यानी कि विरोधात्मक बल कार्य किया। और इसी के आधार पर हम देखें कि जब डाइवर हजारों फीट की ऊंचाई से नीचे की ओर जंप किया, उस समय शुरुआत में इसका वेग बढ़ रहा था। ये जो तीर का निशान बढ़ते हुए दिखा रहा है, ब्रॉडर होते हुए, इसका मतलब उसका वेग बढ़ रहा था। और नीचे हम देख रहे हैं इस एरो को, ये छोटा है, इसका मतलब जो इस वायु के द्वारा रेजिस्टेंस इस, अ, व्यक्ति पर लगा उसका वैल्यू कम था। जैसे जैसे ये व्यक्ति तेजी से नीचे आ रहा है, क्योंकि गुरुत्वाकर्षण कार्य कर रहा है, गुरुत्वीय त्वरण के कारण इसके वेग में परिवर्तन हो रहा है और नीचे की ओर आ रहा है, वैसे ही एयर रेजिस्टेंस का मान भी बढ़ जाएगा। और यहाँ हम देख रहे हैं ये एरो भी बढ़ते जा रहा है, ये एयर रेजिस्टेंस भी बढ़ रहा है। फिर एक ऐसी स्थिति आई जो कि इसका भार और ये एयर रेजिस्टेंस दोनों बराबर हो गए, ये दोनों ही एरो बराबर दिख रहे हैं। उस कंडीशन में इस व्यक्ति का वेग कांस्टेंट हो गया। इसका मतलब ये स्टॉप नहीं हुआ, बल्कि एक नियत वेग पर आ गया, 55 मीटर प्रति सेकंड। पर इस नियत वेग से 55 मीटर प्रति सेकंड के वेग से भी यदि ये ज़मीन पे आता है तब भी इसे बहुत चोट लगेगी, और इसीलिए इसके वेग को अब कम करना है। तो वेग को कम करने के लिए अब इसने अपना पैराशूट ओपन किया। जब पैराशूट ओपन करते हैं तो इस वस्तु की त्रिज्या बढ़ जाती है, यानी जो व्यक्ति है उसका आकार और बढ़ जाता है, और इसीलिए यहाँ पर एयर रेजिस्टेंस का मान भी और बढ़ जाएगा, यानी विरोधात्मक बल का मान बढ़ जाएगा। और इसलिए हम देख रहे हैं कि एरो और ब्रॉडर होते जा रहा है, बड़ा होते जा रहा है, और धीरे-धीरे वेग का मान कम होते जा रहा है। उसके बाद फिर एक ऐसी स्थिति आएगी जहाँ पर, अ, ये रेजिस्टेंस फोर्स और इसका भार दोनों बराबर हो जाएंगे, और उस समय यहाँ पर वेग 5 मीटर प्रति सेकंड हुआ और इस वेग से आसानी से वो पृथ्वी की सतह पर लैंड कर सकता है। अब हम दो गोलाकार वस्तुओं की उनकी त्रिज्या के आधार पर उनके सीमांत वेग के अनुपात की गणना करते हैं।
दो गोलाकार बूंदों की त्रिज्या का अनुपात वन is to three है। उनके सीमांत वेगों का अनुपात क्या होगा? इस प्रश्न में दिया गया है R one upon R two equal to one by three, जहाँ आर वन और are to दो गोलाकार बिंदु की त्रिज्या है।
सीमांत वेग के सूत्र से हम जानते हैं कि v समानुपाती होता है r स्क्वायर के, तो हम लिख सकते हैं v1 upon v2 equal to r1 square upon r2 square और r1 और r2 का मान यहाँ रख देते हैं। अनुपातिक मान हमें ज्ञात है तो हम r1 अपॉन r2 के स्थान पर लिखेंगे वन अपॉन थ्री और इसका स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा वन अपॉन नाइन और इस तरह से v1 is to v2 equal to होगा वन इज टू नाइन।
इस चैप्टर में द्रव से जुड़े हुए कई प्रमेय दिए गए हैं। इन प्रमेय को समझने के लिए हमें द्रव के प्रवाह को समझना होगा, इनसे जुड़ी हुई कुछ परिभाषाओं को समझना होगा। तो आइए एक एक करके हम द्रव के प्रवाह तथा इससे जुड़ी हुई कुछ परिभाषाओं को जानते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि द्रव का प्रवाह किस तरह से हो सकता है। मान लीजिए यदि एक पाइप में एक द्रव प्रवाहित हो रहा है, अब इसके किसी बिंदु पर हम मान लेते हैं इसका कुछ वेग होगा और जब कोई कण, इस तरल का कण, इस द्रव का कण इस बिंदु से गुजरेगा तो उस बिंदु पर उस कण का उतना ही वेग होगा। अब इसके बाद एक अगला कण आता है तो इस अगले कण का वेग उस बिंदु पर उतना ही हुआ। मतलब हर एक कण का वेग उसके प्रीसीडिंग पार्टिकल्स, मतलब पहले वाले कण के वेग के बराबर ही हुआ एक निश्चित बिंदु पर। तो इस तरीके के प्रवाह को हम धारा रेखीय प्रवाह कहते हैं। और जब इस प्रकार आ, किसी भी ट्यूब में से द्रव प्रवाहित होती है तो उनके तरल कण का यदि हम पथ देखें, रास्ता देखें, तो वो एक दूसरे के समांतर ही होते हैं, पैरेलल होते हैं, चाहे वो स्ट्रेट लाइन में हो चाहे वक्राकार रूप में हो। जब भी हम धारा रेखीय प्रवाह की बात करें तो एक चीज निश्चित है, अलग-अलग बिंदुओं पर कण का वेग अलग-अलग हो सकता है, पर एक बिंदु की बात करें हम तो उस एक निश्चित बिंदु पर कण का वेग हमेशा नियत ही रहेगा। वो नियत वेग से ही उस बिंदु से गति करेगा, चाहे उसके बाद उस बिंदु से कितने कण भी गुजरे, सभी का वेग उतना ही होगा। और इस प्रकार जब हम धारा रेखीय प्रवाह को देखें तो इस तरीके से ये वक्राकार रूप में भी गति कर सकते हैं या फिर एक दूसरे के समांतर इस तरह से भी गति कर सकते हैं। और यदि इसके वक्राकार पथ को हम देखें तो अलग-अलग बिंदु पर यदि हम स्पर्श रेखा खींचें तो वह स्पर्श रेखा इस द्रव के वेग को प्रदर्शित करती है। तो अलग-अलग बिंदु पर ये वेग अलग-अलग है, लेकिन इसके पीछे वाला कण जब इस बिंदु से गुजरेगा तो उस बिंदु पर उसका वेग उतना ही होगा।
और इस तरह से हम धारा रेखीय प्रवाह को देखें तो इसकी कुछ विशेषताएं हैं। जब हम किसी तरल कण के पथ को देखें, या तो वो वक्रीय होगा या तो वो सरल रेखा में होगा, और यदि वक्राकार हुआ तो किसी भी बिंदु पर खींची गई इसका स्पर्श रेखा उस बिंदु पर उस कण के वेग को दर्शाएगी। और ये दो वक्राकार पथ या दो समांतर पथ कभी भी एक दूसरे को नहीं काटेंगे। क्यों नहीं काटेंगे? अगर वो एक दूसरे को काटते तो जहाँ काटान बिंदु है वहां पर दो स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती थी, और दो स्पर्श रेखा मतलब एक ही बिंदु पर दो दिशा में वेग, और ये तो असंभव है। इसलिए ये तरल कण के पथ एक दूसरे को कभी भी नहीं काटते। और इस प्रकार धारा रेखीय प्रवाह में किसी निश्चित बिंदु पर गुजरने वाले समस्त कण का वेग नियत ही होगा। और बच्चों, यह देखा गया है कि किसी भी द्रव का प्रवाह एक निश्चित वेग से कम होने पर ही धारा रेखीय रहता है।